प्रभी शुमसी के नाम में आप सभी को जे मसी की आप सभी लोग जानते होंगे कि इन दिनों में पंजाब में बसी लोगों के उपर सताव हो रहा है जी हाँ और एक कैथोलिक चर्च में कुछ विरोधी लोग आए और प्रभी शुमसी की मुर्तियों को तोरफोर किया और भी वहाँ पर एक घतना घटिती जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि ये जो घतना घटिती के वहाँ के जो पाष्टर की एक कार थी तो विरोधीओ नहें उस कार को भी जला दिया जी लोगों ने इस घटना के बारे में पुलिस प्रसाशन को भी बताया है और पुलिस प्रसाशन ने आस्वाशन दिया है कि जल्दी ही जल्दी जो लोग आरूपी है उपको गिरिपतार करेंगे इस घटना को न्यूस ने भी कवर किआ है और G-news ने इस परकार से बताया है कि जवरण धर्मांतरन के आरोग के बाद तरन तारन शहर में चर्च पर हमला पाश्टर की गाड़ी को जलाया पंजाब के तरन तारन शहर में मंगलवार रात एक चर्च में कुछ असामाजिक तत्वों ने तोड़ सोड़ की घटना मंगलवार रात बारा बज़ कर तीस बज़े की है बताया गया है कि चार आरोपी चर्च में दाखिल हुए पहले तो चर्च के बाहर लगी प्रभीई शुमसी और माता मर्यम की मुर्ति का सर तोर दिया इसके बाद पास्टर की कार में आग लगा दिगी सिसी टीवी में दो आरोपी दिखाई दे रहे है स्तानिय पुलिस मामले की जांच में जुटी है वह इस घटना के बाद से इलाके में तनाव का महौल है पुलिस की कई टीमी आरोप्यू की तलाश कर रही है तो ये जो में विवाद है वो क्या है रिपोर्ट की मुताबित घटना तरं तारं जिल्ले के विदान सभा छेत्रप पट्टी के गाउं ठककर पूर की है ये गटना ऐसे दिन हुई जब अकाला सक्त जथेदार ने इसाई मिस्द्वियू द्वारा जबरन धर्मात्रन के खिलाब एक बयान जारी किया था ऐसे में इस हमले को उसी के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है अकाल तक्त के कारव वहागतर ज्यानी हर प्रित सिंग द्वारा निहग नेता बाबा मेजर सिंग और उनके लग सो पचास समर्थकों को समर्थ देने की घोशना के बाद ये घटना हुई है पहले जडियाला थाना में एक मसीही नेता की सिकायद पर निहंग नेता बाबर मेजर सिंग और उनके करीबी एक सो पचास समर्थों पर एफायार दर्ज की गई है पुलिस ने यहाँ एफायार आईपीसी की धारा दो सो पिंचान में दो सो च्यान में चार सो सताइस एक सो और तालिस और दर्ज की गई है पबले में आकाल सक्त के कारवाहद जतेंदर ज्यान सिंग मांगी है कि बाबा मेजर सिंग और उनके समर्थों को के खिलाब जो केस दर्ज किया गया है उसे रद कर दिया जाना चाहिए क्योंकि वे केवल जबरन धर्मांतरन का विरोध कर रहे थे उन्होंने कहाए कि कानुन जबरन धर्मांतरन की इजाज़त नहीं देता है लेकिन यह आचरी की बात है कि पंजाब के सिमावर्ती इलाकों में बड़े पेमानों पर अभियान चलाकर लोगों का जवरन धर्मांतरन किया जा रहा है हमने केंदर सरकार से इस मामले में हक्त पेश करने की मांग की है उन्होंने आगे कहा है कि पंजाब सरकार को निहोंगों के खिलाब मामला तुरंत रच कर देना चाहिए तो कि सिक समुदाय उनके साथ खड़ा है हमने 5 सितंबर को स्री आनंदपूर साहिब में एक बेठक बुलाई है और इस मुद्धे पर चर्चा के बाद एक प्रस्ताव पारित किया जाएगा इस मामले की सुचना मिलने के बाद एस पी सतर पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँचे तो ने उस चर्च के गाड़ से भी बादचित की घटना से इसर समुदाय के लोगों में काफी गुसा है इसर समुदाय के लोगों ने दोश्यों के खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई की मांग की है जिस चर्च में ये हमला हुआ है वहाँ पर चार जो विरोधी लोग आये थे और दो लोग तो हम सिसी टीवी कैमरे में देख सकते हैं जिन्होंने प्रभुई शुमसी की मुर्ती और मरियम की मुर्ती को तोड़फोड किया था और उसके बाद कार को भी आग लगा दी गई थी और जो गार लगे थे उनके उपर भी पिस्टोल तान के रखी थी ताकि ये भागने ना पाए और इस परकार की जो घटना घटी थी वो रात के बारा बजे ये घटना घटी थी और पुलिस प्रशासन उसकी कारवाई कर रहा है लेकिन मेरे प्रियों हमें उनके लिए प्रात न करना चाहिए कि जो लोग इस प्रकार के काम कर रहे हैं प्रभू उनको सद बुद्धी दे उनको ग्यान दे क्योंकि परमेशन का वचन हमें बदला लेने के लिए नहीं लेकिन प्रेम करने के बारे में हमें बताता है कि अपने दुस्मनों से भी क्या करो प्रेम करो तो भरमेशर उनका नय है वो खुद करेगा मसी समाज में शांती बनाय रखना है रात न करें कि इसी घंटनाई हो रही है प्रभू सब को आशिज दे सब को सदबुद्धी दे आप सभी को जे मसी की रेजलाओ